वेरी गुड बॉर्णिंग, मैं दॉक्टर आशी शर्मा फैमिली डेंटल क्रिनिक गुहाटी से हम फैमिली डेंटल क्रिनिक गुहाटी में अब एक नया चीज हम लोगों ने स्टार्ट करा है जिसे कहते हैं लाफिंग गैस डेंटिस्ट्री कि कभी आपने सोचा है कि आपके बच्चे जो बहुत परेशान रहते हैं डेंटिस्ट के पास जाने के लिए वो हसी, कुशी और बिना स्ट्रेस के और बिना इंग्जाइटी के डेंटल ट्रीटमेंट करा सकते हैं जी हाँ, ये पॉसिबल है थ्रू लाफिंग गैस बेसिकली हम क्या करते हैं, बच्चे को लाफिंग गैस सेडेट करते हैं, बच्चे को लाफिंग गैस देते हैं, जिसको नाइटर सॉकसाइड बोला जाता है और oxygen combination में दिया जाता है जिससे patient का anxiety level जो बच्चे का anxiety level जिससे कहा जाता है कि बच्चे जो परिशान रहते हैं जो बच्चे सोचते हैं कि उनको दर्द होगा वो चेर में नहीं बैठना चाते हैं उनको वो रोते भी कई बार चेर में बैठने के पहले वो कम हो जाता है इस प्रोसस से हम क्या करते हैं जब वो laughing gas इन्हाल करते हैं तो उनका anxiety level उनका stress level है वो बहुत कम हो जाता है और वो बहुत काम हो जाते हैं जब वो काम हो जाते हैं तो हमें उनका treatment करना असान हो जाता है वनका जो एक्डूचिए लेवल कम होने कारण क्या होता है? कि हम उन्हें निट्रसक्साइड देते हैं विगी थे कंपिनेशन निट्रसक्साइड आक्ससाइड देते हैं थो एक मशीन इनार में इंटायर लेक्ड़िक कुषे बादे हैं इनिल कराने के बाद जब उनका स्ट्रेस कम हो जाता है तो फिर हम प्रोसीजर स्टार्ट करते हैं और सबसे अच्छी बात यह कि बच्चा जो है वो बिल्कुल नॉर्मल रहता है वो हमारे सारे कमांड्स को सुन सकता है अगर हम उनको जो भी वर्बल कमांड्स देते हैं उनको अच्छी तरह एकसेप्ट करते हैं उनको अपना मुँझ खोल लिए तो उनको कोई भी प्राबल्म उनको हो तो अपना लेफ्टेंड उपर करके हमें रोक सकते हैं इससे डेंटल ट्रीटमेंट जो कि बच्चों में आजकल बहुत प्राबलम होते हैं, बच्चों में बहुत कॉमनली डेंटल केविटीज या कैरीज दिखाई देते हैं, वो हम आराम से कर सकते हैं, और एक सबसे बड़ा फाइदा इस चीज़ का है कि जो प्रोसीजर टाइम हो होता है, वो भी बहुत कुई कोई होता है, तो रिपीटेड अपॉर्टमेंट की जरुवत नहीं होती है, अगर आप चाहते हैं कि आपके बच्चों के दाथ साफ रहे, अच्छे रहे और वो अच्छी तरह खाप पी सके, तो प्लीज आप इस ट्रीटमेंट को अवेल कराए है, तक यू सो मुच